नमस्कार, आप देख रहे हैं Exam Tour बिहार में। आपसे बता दें, लगातार वैकेंसी दिया जा रहा है, फिर भी अभ्यर्थी बेरोजगार रह जा रहा है। एक और वैकेंसी आ चुका है बेल्ट्रॉन का, और इसमें डाटा एंट्री ऑपरेटर। और एक बात बता दें, पिछला बार जो छट चुके हैं, पिछला बार जो आवेदन किए हैं, उनके साथ क्या होगा, क्या वो फिर से आवेदन करेंगे या उसी रजिस्ट्रेशन पर उनका काम चलेगा, इस पर भी चर्चा करेंगे। क्या क्या योग्यता होना चाहिए, टाइपिंग स्पीड कितना होना चाहिए, केवल टेन प्लस टू यदि आप पास हैं तो इसमें वैकेंसी की संख्या बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि तीन हजार होगा, चार हजार होगा, पांच हजार होगा, कोई बता रहा है बीस हजार होगा। इस पर भी बातचीत करेंगे कि कितना वैकेंसी हो सकता है, कब तक ज्वाइनिंग हो सकता है, साठ साल तक आपको नहीं हटाया जाएगा। संपूर्ण जानकारी जो आप, सर आपका स्वागत है Exam Tour में।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, एक तरीका से देखा जाए तो बेल्ट्रॉन का वैकेंसी दे दिया गया, इसका संख्या अभी तक नहीं बताया गया, लेकिन संख्या अधिक होता है, जब जब जरूरत होता है विद्यार्थी को बुला लिया जाता है। कितना बड़ा अपॉर्चुनिटी होगा जो अभ्यर्थी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए?
सबसे पहले तो ये समझना है कि जैसे बेल्ट्रॉन है, बेल्ट्रॉन एक ऐसी एजेंसी है, सेमी गवर्नमेंट एजेंसी है, ना तो ये कंप्लीट प्राइवेट है, ना तो कंप्लीट गवर्नमेंट के अधीन काम करती है, ये सेमी गवर्नमेंट है। और इसका काम है, जैसे कि बेल्ट्रॉन ये बिहार के संदर्भ में है, इसका काम है कि बिहार के अलग अलग जो डिपार्टमेंट है बिहार सरकार के, वहां पर डाटा एंट्री ऑपरेटर सप्लाई करना एक तरीके से, और भी जो इसका अलग अलग पोस्ट हैं जिसकी ये बहाली करती है, तो अलग अलग डिपार्टमेंट में सप्लाई एक तरीके से करती है। कहने का जैसे कि जैसे इसमें आप देखे हैं कि 18 साल से उनसठ साल तक बच्चे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं।
अठारह सौ उनतीस ना?
ना ना, उनसठ उनसठ साल तक अप्लाई कर सकते हैं।
उनसठ तक। हाँ।
और इसके लिए सबसे बड़ी बात यह है कि 20 फरवरी से 15 मार्च तक अभी अप्लाई होना है और 4 साल 5 साल पे ये एक बार वैकेंसी आती है। और कहने का ये नियोजन की तरह है इसका, लेकिन जनरली तीन साल के लिए पहले इसका रिक्रूटमेंट होता है, लेकिन अभी तक का रिकॉर्ड है कि किसी को हटाई नहीं है। इसका इतना ज्यादा हाईली डिमांडेड है ये कि इसको हटाना मेरे ख्याल से मुश्किल ही है, क्योंकि दिनों दिन एक्सपीरियंस भी तो बढ़ते जाता है। इसलिए करके कहने का जो भी हो, लेकिन एक बार अगर आप ज्वाइन करते हैं तो साठ साल तक आप जॉब कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात है कि अभी बेरोजगारी की जो स्थिति है, आप देख रहे हैं कि लगातार सरकारी वैकेंसी की संख्या कम होती जा रही है और बच्चों की संख्या अप्लाई फॉर्म अप्लाई करने वाली संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। वैसी परिस्थिति में जो भी स्टूडेंट एसएससी की तैयारी करते हैं, बिहार एसएससी की तैयारी करते हैं, रेलवे की तैयारी करते हैं, बिहार दरोगा bihar police की तैयारी करते हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हैं, तो मेरा कहना है कि एक वैकल्पिक व्यवस्था अपना आप सुरक्षित रखें जो वर्तमान परिस्थिति है, क्योंकि नहीं तो ये स्थिति उत्पन्न हो जाएगी आपके लिए, ना घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे। एकदम ये बात को मान करके चलना है। और इसमें क्या है, जैसे प्लस टू इसका क्वालिफिकेशन है, लेकिन साथ में इंग्लिश टाइपिंग, हिंदी टाइपिंग का ज्ञान आपके लिए अति आवश्यक है। और 60 क्वेश्चन इसमें पूछा जाता है एग्जाम में। 60 क्वेश्चन में 50 परसेंट मार्क्स आपको लाना जरूरी है और साठों क्वेश्चन कंप्यूटर का ही होता है। कंप्यूटर का इसका सिलेबस जारी किया हुआ है, उसी से 60 क्वेश्चन रहता है, केवल कंप्यूटर से 60 क्वेश्चन रहता है, उसमें 30 मार्क्स लाना जरूरी होता है।
केवल कंप्यूटर।
और एक बार और सेम डे में जब आप इसको पास करेंगे तो सेम डे में दोनों एग्जाम आपका एक साथ होगा, रिटर्न एग्जाम भी होगा और उसी दिन टाइपिंग एग्जाम भी आपका हो जाएगा। इंग्लिश और हिंदी दोनों टाइपिंग चाहिए। तो अभी से चार साढ़े चार महीने के बाद एग्जाम होगी। तो जो स्टूडेंट इंग्लिश टाइपिंग जानते हैं, हिंदी टाइपिंग नहीं जानते हैं, तो अभी उनके पास समय है, चार महीने में हिंदी टाइपिंग कर सकते हैं। जो हिंदी टाइपिंग जानते हैं चार महीने में इंग्लिश टाइपिंग कर सकते हैं। जो दोनों करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और
सर एक जो आप बात बोले कि परसेंटेज लाना है, इतना परसेंटेज यदि आप लाते हैं तो आप सुरक्षित हो जाते हैं, तो क्या जितना विद्यार्थी का उतना परसेंट आएगा तो जितना जब तक इसमें वैकेंसी नहीं अगला आएगा तब तक उन लोगों को ज्वाइनिंग कराया जाएगा?
एक्चुअली एक्चुअली में क्या होता है कि जैसे आप क्वालिफाई कर गए रिटर्न, उसके बाद हिंदी टाइपिंग के आधार पर एक तरीके से ये मेरिट बनाती है। तो ये होता है कि ये जरूरी नहीं है कि तुरंत आप पास किए हैं तुरंत आपको बुला लेगी, अपने जरूरत के हिसाब से लगातार दो साल तीन साल चार साल रैंक के हिसाब से लगातार आपको बुलाते रहेगी, बुलाते रहेगी, बुलाते रहेगी।
रैंक के हिसाब से भी।
और हमारे संपर्क में हमारा स्टाफ ही दो तीन स्टाफ पिछले बार चला गया है इसमें, और अभी अच्छा खासा खुश है वो, क्योंकि पच्चीस हजार पांच सौ से उसका स्टार्टिंग होता है सब ऐड करके पच्चीस हजार पांच सौ। अगर आप ड्राइवर ज्वाइन करेंगे, टेक्नीशियन ज्वाइन करेंगे, अठारह उन्नीस हजार बीस हजार से आपको मिलेगा। यहाँ पच्चीस हजार से आपका स्टार्टिंग है और प्रत्येक साल दस परसेंट इंक्रीमेंट है, बहुत बुरा नहीं है।
छुट्टी वगैरह भी संडे को रहता है।
हाँ, सब चीज रहता है जो कि गवर्नमेंट का नॉर्म है, सब पैसा आपका कटता है। तो इसलिए करके मेरे ख्याल से स्टूडेंट को सीरियसली एक ऑप्शनल व्यवस्था अपना कंटिन्यू रखना चाहिए। और यहाँ प्लेटफॉर्म में भी, platform by Naveen Kumar Singh app पे मात्र चार सौ निन्यानवे रुपया में एक हम बैच भी सत्ताईस तारीख से दे रहे हैं, उसका Naveen Kumar Singh YouTube YouTube channel पर उसका डेमो भी हम देंगे, आप देख लें, अच्छा लगेगा तो ज्वाइन करें। मात्र चार सौ निन्यानवे, ऑफलाइन में करेंगे तो नौ सौ निन्यानवे रुपया उसका फी लगेगा। सबसे बड़ी बात है कि अभी बिहार एसएससी का सब बच्चे फॉर्म भरे होंगे और उस फॉर्म भरने के भरने के क्रम में एक साल का कंप्यूटर का सर्टिफिकेट सबके पास होगा और इसमें एक साल का कंप्यूटर का सर्टिफिकेट खोज रहा है, तो सारा एलिजिबिलिटी तो आपके पास है ही, इसलिए फॉर्म भरने में मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं है, कोई बुराई नहीं है। आप देखें कि इसका फॉर्म जो है 20 फरवरी से लेकर के 20 फरवरी से स्टार्ट होगा भरना। इसमें आप देख रहे हैं टेन प्लस टू होना चाहिए और एक वर्ष का कंप्यूटर कोर्स तथा हिंदी और अंग्रेजी में हिंदी या अंग्रेजी टाइपिंग का अनुभव रखने वाले अभ्यर्थी या टेन प्लस टू पास या बिहार कौशल विकास मिशन के द्वारा 400 घंटे का कंप्यूटर प्रशिक्षित शैक्षणिक योग्यता वाले अभ्यर्थी, हाँ, कराया जाता है।
हाँ, जो बिहार सरकार के द्वारा कराया जा रहा है भारत
और इसमें देखिए 18 वर्ष से उनसठ वर्ष एज लिमिट है। इसके अलावा परीक्षा शुल्क देख रहे हैं कि एस सी एस टी कैंडिडेट के लिए ढाई सौ रुपया, हाँ, और बिहार राज्य का स्थायी निवासी you are महिला उम्मीदवार के लिए 250, दिव्यांग के, के लिए ढाई सौ रुपया और यूआर कैटेगरी के उम्मीदवार के लिए एक हजार रुपया।
दो सौ पचास।
और इसके बाद 20 तारीख से लेकर 15 मार्च तक फॉर्म भराई होगा। सब इसमें पूरा डिटेल दिया हुआ है। कंप्यूटर आधारित परीक्षा एक घंटे की होगी, जिसमें 60 वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जाएंगे और 50% अंक लाना आवश्यक होगा। हिंदी और अंग्रेजी दोनों की टाइपिंग की दक्षता परीक्षा कंप्यूटर पर ली जाएगी। प्रत्येक टाइपिंग परीक्षा टेस्ट के लिए उचित अंतराल होगा। हिंदी टाइपिंग मंगल फॉन्ट पे होगा तथा रेमिंगटन गेल कीबोर्ड पर ली जाएगी। दक्षता का स्तर अंग्रेजी में 30 वर्ड प्रति मिनट और हिंदी में 25 वर्ड प्रति मिनट होगा। तो सारा चीज आप देख रहे हैं कि इसमें पूरा डिटेल दिया हुआ है। ये सारा इसका इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि एमसीक्यू मोड में होगा। एक घंटा 60 प्रश्न दिया हुआ है, 50% लाना जरूरी है और 30 वर्ड प्रति मिनट, 25 वर्ड प्रति मिनट। अब देखिए डॉक्यूमेंट्स इसमें कौन कौन लगेगा, तो डॉक्यूमेंट्स आवेदक का आधार कार्ड लगेगा, दस टेंथ का अंक पत्र लगेगा, टेंथ का मूल प्रमाण पत्र लगेगा, ट्वेल्थ का अंक पत्र लगेगा, ट्वेल्थ का मूल प्रमाण पत्र लगेगा, क्रिमिल हाँ क्रीमीलेयर प्रमाण पत्र चाहिए, जाति प्रमाण पत्र चाहिए, निवास प्रमाण पत्र चाहिए, आवेदक का हस्ताक्षर और फोटो चाहिए।
और फ़ोटो चाहिए,
बस इतना ही चीज तो है। उसका पूरा सिलेबस दिया हुआ है।
सिलेबस भी केवल कंप्यूटर का दिया गया है।
हाँ, पूरा कंप्यूटर का सिलेबस दिया हुआ है, कुछ नहीं है। एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे, एक बार बच्चे पास कर जाएंगे, क्वालिफाई कर जाएंगे, टाइपिंग में पास कर जाएंगे, तो तब तक इधर कंपटीशन का भी तैयारी करते रहेंगे। एक साल, दो साल, तीन साल के अंदर जब भी उसको ज्वाइनिंग के लिए बुलाया जाएगा, उस समय जैसा ऑप्शन देखेंगे वैसा काम करेंगे।
सर जितना भी अभी आप चले जाइए ब्लॉक में, जितना भी ऑपरेटर है वो जाति आय निवास बनाते हैं, सब लोग इसी से जा रहे हैं। अभी कोई उस तरीके से सत्ताईस साल में उनका भर्ती नहीं हुआ है, यहीं से भेजा जा रहा है। तो एक अच्छा पोस्ट।
और एकदम अच्छा अपॉर्चुनिटी है बिहार में घर में रह करके पच्चीस हजार पांच सौ रुपया अगर आप उठाएंगे पर मंथ, मेरे ख्याल से बहुत बुरा भी इसमें नहीं है, इस बेरोजगारी के आलम में, इस बेरोजगारी की स्थिति में।
आ, सीट की संख्या बात कीजिएगा तो बहुत अधिक हो जाता है। आपको केवल क्वालिफाई करना है। यदि आप क्वालिफाई कर जाते हैं तो ये जॉब आपके लिए है। यदि आप कंप्यूटर जानते हैं, नहीं भी जानते हैं, टाइपिंग सीखना है तो आप एक आध दो माह में टाइपिंग सीख सकते हैं। मेहनत कीजिए। यदि आप Exam Tour पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, लोगों में शेयर करिए। जय हिंद।